आप सबों को जय यीशु। जॉन नाम का एक युवा एक छोटे से शहर में पला बड़ा था। उसे सभी स्थानीय एक बेकर के बेटे के रूप में जानते थे। जॉन एक होनहार छात्र था और उसे हमेशा विज्ञान का शौक था। हाई स्कूल के बाद वह एक प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय में अध्ययन करने गया और अंततः एक सम्मानित वैज्ञानिक बन गया, जो अपने अभूतपूर्व शोध के लिए जाना जाता था। सालों बाद जॉन एक यात्रा के लिए अपने गृह नगर लौट आया। अपने अनुभव और ज्ञान को साझा करने के लिए वो बड़ा उत्साहित था। उसे स्थानीय सामुदायिक केंद्र में बोलने के लिए आमंत्रित किया गया था। हालांकि दर्शकों में से कई ने उसे केवल एक साधारण बेकर के बेटे के रूप में याद किया। उन्होंने उसकी विशेषज्ञता पर सवाल उठाते हुए कहा, क्या ये जॉन नहीं, वह बच्चा जो हमारे घर रोटी पहुंचाता था? उसकी उपलब्धियों के बावजूद शहर के कई लोग उस जॉन से आगे नहीं देख पाए जिससे वे बड़े होते हुए जानते थे। आज के सुसमाचार में भी हम यीशु को अपने गृह नगर नाजरत लौटते हुए देखते हैं। हमारी कहानी में जॉन की तरह यीशु को संदेह और अविश्वास का सामना करना पड़ा। नाजरत के लोग उस यीशु को नहीं देख पाए जिसे वे एक बड़ई और मरियम के बेटे के रूप में जानते थे। उनकी बुद्धि और चमत्कारिक कार्यों के बावजूद उन्होंने उससे नाराजगी जताई और उसके अधिकार पर सवाल उठाया। यह अंश मानव स्वभाव के बारे में एक गहन सत्य को उजागर करता है। अक्सर उन लोगों में असाधारणता देखना सबसे कठिन होता है जिन्हें हम सोचते हैं कि हम अच्छी तरह से उन्हें जानते हैं। परिचितता अवमानना पैदा कर सकती है या कम से कम किसी की वास्तविक क्षमता और मूल्य के प्रति एक प्रकार का अंधापन पैदा कर सकती है।
यीशु का कथन, अपने नगर, अपने कुटुंब और अपने घर में नबी का आदर नहीं होता, यह दुखद वास्तविकता प्रकट करता है कि कभी-कभी हमारे सबसे करीबी लोग सबसे कम सहायक होते हैं। उनकी पूर्व धारणाएं और विश्वास की कमी एक ऐसा वातावरण बना सकती है जहां सबसे उल्लेखनीय प्रतिभाएं और उपहार भी पहचाने नहीं जाते हैं। आज के पाठों से हमारे जीवन के लिए हम क्या सीख सकते हैं? सर्वप्रथम हमें एक खुला दिमाग और एक खुला दिल होना चाहिए। आइए हम अपने आसपास के लोगों के प्रति खुले दिमाग और दिल रखने का प्रयास करें, खासकर उन लोगों के प्रति जिन्हें हम सोचते हैं कि हम उन्हें अच्छी तरह से जानते हैं। लोग बढ़ते हैं और बदलते हैं और हर किसी में अपनी क्षमताओं और अंतर्दृष्टि से हमें आश्चर्यचकित करने की क्षमता होती है। खुले दिमाग से काम करके हम एक सहायक समुदाय बनाते हैं जहां हर किसी की प्रतिभा फल फूल सकती है। दूसरा है प्रोत्साहन। प्रोत्साहन देने वाले बने। दूसरों के अतीत के आधार पर हम उन पर संदेह करने या उन्हें खारिज करने के बजाय उनका उत्साहवर्धन करें। हम कभी नहीं जानते कि हमारे प्रोत्साहन के शब्द किसी को महान चीजें हासिल करने के लिए सहायक सिद्ध हो सकती हैं। तीसरा, आत्मचिंतन। अपने स्वयं के अनुभवों पर चिंतन करें। क्या ऐसा समय आया है जब हमें अपने करीबी लोगों द्वारा कमतर आंका गया या खारिज किया गया? इसका हम पर क्या प्रभाव पड़ा? अपने स्वयं के अनुभवों को साझा कर हम दूसरों के प्रति अधिक सहानुभूतिपूर्ण और सहायक सिद्ध हो सकते हैं। चौथा है विश्वास। अंत में आइए विश्वास के महत्व को याद रखें, न केवल ईश्वर में बल्कि एक दूसरे में भी। यीशु अपने गृहनगर नाजरत में विश्वास की कमी पर चकित थे। विश्वास शक्तिशाली है, यह न केवल पहाड़ों को हिलाता है बल्कि प्रतिभाओं और क्षमताओं का पोषण भी करता है। आइए हम अपने सामने आने वाले प्रत्येक व्यक्ति के भीतर की क्षमता पर विश्वास करें। जैसे जैसे हम अपना सप्ताह प्रारंभ कर रहे हैं, आइए हम सामान्य में असाधारण को देखने, अपने आसपास के लोगों का समर्थन करने और उनका उत्थान करने तथा विश्वास और प्रोत्साहन से समुदाय को बढ़ावा देने के लिए सचेत प्रयास करें। आमीन।